हलो फ्रेंट्स गुड मॉर्णिंग ओल अफ यू आप सब कैसे हैं बताएए जरूर आज मैं आपको कुछ बताने वाली हूँ जिसके मसूरों से बहुत जाना कून आता है और वो बहुत जाना परिशान है और टीटमेंट बहुत ले चुके हैं फिर भी उनको कोई फायदा नह हो रहा है तो आपको करना क्या है घर में रखी होई चीजों का थोड़ा सा उसका ही उप्योग करना है और ज्यादा खर्चा नहीं है उसमें 5-10 रुपे का ही खर्चा है और आपको करना क्या है नमक ले लेना है नमक को और हल्दी और फिटकरी तो नमक हल्दी और फिटकरी इसको बहुत महीन करके नमक हल्दी में को मिला ले आधी आधी चमच और जब वो खतम हो जाए तो आप इसको फिर से बना ले अगर आप घटा बनाना चाहते हैं तो आपको एक चमच नमक और हल्दी और फिटकरी सारे बरावर लेना है उसको फिर तीनों को मिला ले और जैसे कि आप पिष्ट करते हैं उसको सुवे साम बैसा ही मिइट करें और वह 18 में इसका फर्क देख सकते हैं लेकिन हां है जड़ा धंदा पानी वरफ यह सब चीज ज़्यादा धंदे नहीं लेना है और ठंडा पानी तो बैसे कभी भी नहीं पीना चाहिए जाना ठंडा पानी से तो गला भी खराब हो जाता है तो नहीं पीना चाहिए और फ्रूट्स बगएर आप ज्यादा का है तो मैं आपको विल्कुल प्राउट से कह सकती हूँ कि आपको 15 दिन के अंदर आपको इसका रिजल्ट मिल जाएगा और अगर आप ऐसी वीडियो देखना चाहते हैं आपको किसी भी चीज का सॉलूशन लेना है तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करें और कॉमेंट करें मैं आपको जरूर बताऊंगी बावा टेक कियर और गॉट बावा टेक किय